प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार। आज प्रारंभ करते हैं हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए विज्ञान का पहला चैप्टर, जो कि physics का है, मापन। तो आइए थोड़ा सा जानते हैं कि आखिर विज्ञान क्या है। तो जानिए, विज्ञान को अंग्रेजी में साइंस कहते हैं और साइंस शब्द जो है ग्रीक शब्द साइंटिया से लिया गया है और इसका अर्थ होता है जानना, टू नो होता है। टू नो को अगर हिंदी में कहें तो इसका अर्थ होता है जानना। तो अभी हम जाने कि साइंस वर्ड जो है किस ग्रीक शब्द से बना है, तो साइंटिया वर्ड से है। इसका अर्थ क्या होता है, तो टू नो होता है, अर्थात जानना। यानी किसी भी विषय वस्तुओं के बारे में अगर हम जानकारी प्राप्त करते हैं तो हम उसे विज्ञान कहेंगे। अगर विज्ञान बोलते हैं, अगर विज्ञान को भी अगर आप तोड़ेंगे तो देखेंगे वी और ज्ञान। वी से समझिए विशेष और ज्ञान का अर्थ नॉलेज, यानी कि इससे भी अर्थ होता है कि विशेष ज्ञान प्राप्त होती है, यानी कि विज्ञान में क्रमबद्ध ज्ञान होती है। ठीक है, तो आइए, तो साइंस के अंतर्गत आपको तीन पार्ट में इसमें वीडियो बनेगा, एक भौतिकी, रसायन शास्त्र और बायोलॉजी। तो यहाँ पर हम देखेंगे, पहले physics को देखते हैं, भाग वन में physics लेकर आए हैं। भौतिकी, आखिर भौतिकी क्या है? तो भौतिकी को अंग्रेजी में physics कहा जाता है। ठीक है, P H Y S I C S, इसे हिंदी में भौतिकी कहा जाता है। और physics शब्द जो है ये फ्यूसिस से बना है, फ्यूसिस से बना है। इस नेचर अर्थात प्रकृति, यानी भौतिकी के अंतर्गत जो है, भौतिकी के अंतर्गत प्रकृति में होने वाले तमाम घटनाओं का अध्ययन किया जाता है। अगर कोई भी पूछे कि आखिर भौतिकी क्या है, तो जान लीजिए भौतिकी विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत प्रकृति में होने वाले तमाम घटनाओं का स्टडी किया जाता है, अध्ययन किया जाता है। तो अब यहाँ से एक और पॉइंट जान लीजिए कि आखिर विज्ञान के जनक कौन है। तो जान लीजिए विज्ञान के जनक अरस्तु को कहा जाता है।
किया जाए तो इनके जनक अरस्तु है। अगर भौतिकी की कहेंगे तो आप न्यूटन बोलेंगे। तो आइए पुनः अब हम चैप्टर में इन करते हैं। ये छोटी छोटी बात है जो कि आप लोग जानते होंगे। आइए पहला चैप्टर है मेजरमेंट। मेजरमेंट मापन, अर्थात इसमें हम किसी भी चीजों को किस प्रकार से मापते हैं उसी का स्टडी करेंगे। तो भौतिकी के अंतर्गत जो मापेंगे हम उसे क्या कहेंगे और क्या है ये, इसके बारे में जानते हैं आज। तो देखेंगे यहाँ पर पहला पॉइंट आया है कि भौतिक राशि। तो देख लीजिए फिजिकल क्वांटिटी, physics के अंतर्गत जो हम पढ़ेंगे तो उसमें भौतिक राशि है जिसे अंग्रेजी में फिजिकल क्वांटिटी कहा जाता है। तो कहता है कि जिन राशियों की माप की जा सकती है, अर्थात जिसे हम माप सकते हैं, ठीक है, जिसे मापा जा सकता है, जिस राशि को हम मापेंगे हम उसे भौतिक राशि कहेंगे। यहां से देखेंगे सभी परिभाषाओं को ध्यान में रखना होता है, क्योंकि जब तक पूरी बात को नहीं जान पाएंगे तो आप ऑब्जेक्टिव ही नहीं सोल्व कर पाएंगे। और टेंथ क्लास में ऑब्जेक्टिव की क्वेश्चन बहुत ज्यादा मात्रा में होता है, तो ऑब्जेक्टिव बनाने के लिए आपको डीप में नॉलेज होनी चाहिए। तो एक-एक बात को हम लोग देखेंगे। यहाँ पर तो अभी हमने देखा कि भौतिक राशि क्या है। तो भौतिक राशि के बारे में बताया गया कि जिन राशियों को हम माप सकते हैं, अर्थात जिसे मापा जा सकता है, हम उसे भौतिक राशि कहते हैं। जैसे अगर आप घर की दीवार की बात करते हैं तो कहते हैं ये कितना ऊंचा है, या तो किसी कोई भी चीज को आप अगर दूरी को मापते हैं तो उसे कितना लंबाई के मापते हैं। तो देख रहे हैं तो ये क्या है कि भौतिक राशि। तो भौतिक राशि जिसको हम माप सकते हैं, जैसे लंबाई है, द्रव्यमान है, समय है, बल है, ये सभी को हम लोग मापते ही हैं, यानी जिन्हें मापेंगे हम उसे भौतिक राशि कहते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी चीज होते हैं जिसे मापना संभव नहीं है। जैसे आप लोग हंस रहे हैं, ठीक है, और हंसने के कारण ये खुशी प्रकट हो सकती है, खुशी के कारण हंस रहे होंगे, तो आप कहेंगे कितना खुश हैं आप, तो इसे मापना मुश्किल हो जाएगा, यानी जिसे मापा नहीं जा सकता है। या तो आपको किसी बात की दुख है, आपसे कोई पूछे कितना दुख है, आप मात्रा में नहीं बता सकते कि पांच केजी है या दस केजी है या लीटर है, किसी इस सब चीज को माप नहीं सकते हैं। तो आइए, तो उन्हें कहते हैं नॉन फिजिकल क्वांटिटी, अर्थात अभौतिक राशि, यानी जिसको मापेंगे हम उसको भौतिक राशि कहेंगे, और जिसे मापना संभव नहीं है उसको हम अभौतिक यानी नॉन फिजिकल क्वांटिटी कहेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ भी वही चीज कि जिन राशियों की माप नहीं की जा सकती है हम उसे अभौतिक राशि कहते हैं। जैसे खुशी, खुशी को आप माप नहीं सकते हैं, खुशी कितना है, ये नहीं बता सकते। या दर्द, दर्द केवल बोलते हैं कि आज बहुत दर्द कर रहा है, लेकिन कितना कर रहा है मापना मुश्किल हो जाता है। अतः इन चीजों को खुशी, दुख, दर्द, ईटीसी ये सब जो है अभौतिक राशि है। तो यहाँ पर अभी हमने दो बात बताई कि एक भौतिक राशि जिसको माप सकते हैं, दूसरा अभौतिक राशि जिसे माप नहीं सकते हैं। तो मापेंगे तो भौतिक, अभौतिक क्या जिसको नहीं मापेंगे तो अभौतिक हो गया। अब जो है फिजिकल क्वांटिटी जो है दो प्रकार की होती है। फिजिकल क्वांटिटी दो प्रकार की होती है। पहला जो है आपका मूल या आधारीय भौतिक राशि, जिसको फंडामेंटल या बेसिक फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं। ऐसे मूल का अर्थ जड़ भी होता है, प्रथम भी होता है, यानी प्रारंभिक अवस्था। तो भौतिक राशि की जो प्रारंभिक अवस्था होगी, यानी कि मूल चीज जो है, तो कहता है जो भौतिक राशि किसी अन्य राशि पर डिपेंड नहीं करता है, यानी कि निर्भर नहीं करता है, हम उसे भौतिक राशि या मूल राशि कहेंगे। मूल राशि क्या है? तो वैसी भौतिक राशियां जो किसी अन्य राशियों पर निर्भर नहीं करता है, हम उसे मूल राशि या आधारीय भौतिक राशि भी कहेंगे। जैसे लंबाई, द्रव्यमान, समय, ये सब जो है मूल राशि है। और जान लीजिए मूल राशि जो है टोटल सात है, जो आगे हम चर्चा करेंगे। मूल मात्रक कितने हैं, अगर सवाल यहाँ से क्रिएट होता है कि मूल मात्रक आखिर है कितना, तो टोटल सात है। तो जान लीजिए। अब आगे है, तो अभी हमने क्या बताया कि भौतिक राशि दो प्रकार की होती है, एक मूल राशि या तो आधारीय भौतिक राशि कह सकते हैं, दूसरा व्युत्पन्न राशि होता है, डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी। तो ये जो है किसी अन्य राशि पर डिपेंड नहीं करता है, अर्थात स्वतंत्र होता है। देखिए ये जो है स्वतंत्र होता है, फ्रीडम। तो आइए अब दूसरा हम पढ़ते हैं कि व्युत्पन्न का व्युत और पन्न का मतलब ही होता है, देखिए अगर व्युत और उत्पन्न है, इसमें देखिए उत्पन्न शब्द है, यानी कि ये किसी से उत्पन्न होगा, तो उत्पन्न किससे होगा, तो ये उत्पन्न होता है मूल मात्रक से। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि ये वैसी भौतिक राशियां होती है जो कि आपका मूल मात्रक पर डिपेंड करता, मूल राशि पर डिपेंड करता है, हम उसको व्युत्पन्न राशि कहेंगे। तो कहता है जो भौतिक राशियां मूल भौतिक राशियों पर निर्भर करती है या जो स्वतंत्र नहीं होता है, ठीक है, हम उसे व्युत्पन्न राशि कहते हैं।
अब ये क्या है कि व्युत्पन्न राशि को अगर दिखाएँगे तो उसमें जो है मूल मात्रक रहेगा, यानी मूल मात्रक से ही उत्पन्न होता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया व्युत्पन्न राशि। ठीक है, मूल मात्रक से ही उत्पन्न होता है, अर्थात ये कहलाया व्युत्पन्न राशियाँ। चलिए और आगे हम देखते हैं इसमें, तो देखिए मूल मात्रक टोटल सात होता है, लेकिन यही सात से अनेकों व्युत्पन्न राशियाँ उत्पन्न होती है। जिस प्रकार से आप लोग जानते होंगे कि अंग्रेजी वर्णमाला में एबीसीडी तो 26 लेटर ही होता है, लेकिन अगर मैं उससे पूछूँ कि 2600 लेटर से जो है कितने शब्द बनाए जा सकते हैं, तो बहुत से अनेकों शब्द होते हैं। देखे होंगे छोटी डिक्शनरी से मोटी मोटी डिक्शनरी तक देखे होंगे तो शब्दों की संख्या अनंत है। उसी प्रकार से मूल राशि तो सात फिक्स है, लेकिन व्युत्पन्न राशि जो है ये अनेकों है, अनगिनत है। तो आइए नेक्स्ट और जानते हैं कि क्या है। एक एक बात को आप लोगों को समय ज्यादा ना लगे इसलिए इसमें जो है सभी को पहले से ही लिख दिया गया है, ताकि आप लोगों को केवल समझाते हुए आगे बढ़ जाएँ। नेक्स्ट देखेंगे, ये कहता है व्युत्पन्न राशि, वही तो हमने बताया। तो इसके अंतर्गत क्षेत्रफल, जैसे अब देखिए क्षेत्रफल आप लिखते हो, किसी भी चीज के क्षेत्रफल लेते हैं, मान लीजिए आयत का क्षेत्रफल लेते हैं, तो आयत का क्षेत्रफल लेते होंगे तो लंबाई गुने चौड़ाई करते हैं। तो देखिए लंबाई और चौड़ाई एक प्रकार का दूरी ही है, ठीक है ना। तो इसमें लंबाई जो है आपका मूल मात्रक आ जाएगा, और ये चौड़ाई भी लंबाई ही है, लेकिन इसकी मात्रा कम होती है, इसलिए इसे चौड़ाई नाम दे दिया गया, लेकिन है दोनों दूरी को इंडिकेट करने वाला, ठीक है। तो अब देखिए तो ये लंबाई भी और चौड़ाई यहाँ पर ये जो दोनों है आपका मतलब कि मूल राशि है, और मूल राशि पर डिपेंड हुआ क्षेत्रफल, इसलिए ये व्युत्पन्न राशि हो गया। क्षेत्रफल व्युत्पन्न राशि है, लंबाई मूल मात्र ए, मूल राशि है, ये भी मूल राशि है। तो क्षेत्रफल है, आयतन है, चाल है, यानी मूल मात्रक पर जो डिपेंड होता है उसको हम कहते हैं व्युत्पन्न। तो यहाँ पर देखिए तीन एग्जाम्पल दिया गया, क्षेत्रफल, आयतन, चाल, ईटीसी। चलिए फिर आगे देखेंगे, अब जो है कि इसमें राशियाँ जो है, एक और यहाँ पर देखिए आ गया सदिश राशि, ठीक है। तो सदिश राशि क्या है अब ये जानना है। तो कहता जिन भौतिक राशियों को पूर्णतः व्यक्त करने के लिए परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता होती है, डायरेक्शन, परिमाण और दिशा चाहिए। तो देखिए सदिश, स का मतलब होता है सहित, और दिश समझिए दिशा से, यानी दिशा से सहित रहेगा तब हम उसको सदिश कहेंगे, यानी वेक्टर क्वांटिटी कहेंगे।
अब देखिए ये आगे और इसमें बताया जाएगा कि सदिश क्या है नहीं है। फिलहाल आपको यह भी फिलहाल परिभाषा जानना है कि सदिश राशियां क्या है। तो सदिश राशियां में क्या होता है कि परिमाण और दिशा दोनों होता है। याद रखेंगे सदिश यानी देखिए परिमाण तो सदिश और अदिश दोनों में होता है। ध्यान रखिए कि परिमाण जो होता है सदिश और अदिश दोनों में होता है, लेकिन सदिश में एक सही माने उसमें साथ हो जाता है क्या, दिशा। ध्यान रखिए सदिश अदिश में थोड़ा सा अंतर आएगा। देख लीजिए सदिश तो स का मतलब हुआ साथ में रहेगा क्या, दिशा, और परिमाण तो दोनों में है। देखिए अदिश में भी देखेंगे तो देखिए परिमाण होता है लेकिन इसमें दिशा नहीं है। इसका नाम अदिश, अ माने समझिए नहीं और दिश समझिए दिशा, माने जिसमें दिशा नहीं रहेगा हम उसको कहेंगे अदिश राशि। तो यहाँ सदिश और अदिश आप लोग समझ पा रहे होंगे। अगर समझने में कोई परेशानी होगी तो कमेंट में आप जरूर लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए अभी हम दोनों को अलग-अलग बता रहे हैं कि देखिए सदिश में क्या है तो परिमाण के साथ दिशा भी रहेगा, जैसे वेग, त्वरण, बल, ठीक है, ये सब जो है सदिश राशि है, ठीक है। और सदिश राशि जो होते हैं उनको कोई भी चीज के जैसे अगर बल लिखना हो तो इसके ऊपर जो है वेक्टर का चिन्ह लगा देते हैं ताकि ये पता चले कि डायरेक्शन को बोध कर रहा है। तो आइए अब अदिश क्या है, तो अदिश तो अभी बोले कि जिसमें दिशा नहीं रहेगा, यानी परिमाण रहेगा लेकिन इसमें दिशा नहीं होगा, ठीक है, तो हम उसको कहेंगे अदिश राशि, जैसे चाल, दूरी, क्षेत्रफल, ईटीसी। अब इसके बाद जैसा कि ऊपर में नाम था मेजरमेंट, अब देखिए मेजरमेंट से संबंधित बात को समझते हैं कि क्या है और मापते कैसे हैं, इसके लिए क्या-क्या चीज की आवश्यकता होगी। तो देखिए अभी कहता है कि मापने की आवश्यकता क्यों पड़ती है। तो देखिए किसी भी चीज को अगर तुलना करते हैं कि ज्यादा है कि कम है तो हम लोगों को मापने की आवश्यकता पड़ती है। अगर किसी व्यक्ति के मान लीजिए कि हाइट की जानकारी करना हो कि कौन छोटा है कौन बड़ा है, इसके लिए मापना जरूरी है, किसकी मात्रा कम है या ज्यादा है, इसके लिए मापन की आवश्यकता होती है। तो देखिए यहाँ लिखा भी है कि मापन क्या है, तो किसी अज्ञात, अज्ञात का अर्थ ही है जो ज्ञात नहीं है, भौतिक राशियां, किसी अज्ञात राशि की तुलना किसी मानक राशि से करके भौतिक राशि की माप ज्ञात करने की क्रिया को हम मापन कहते हैं, यानी मापने की प्रक्रिया है। लेकिन मापने के लिए हम लोगों को किस किस चीजों की आवश्यकता होती है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि दो चीजों की आवश्यकता होती है। एक होता वह मात्रक जो मानक हो अर्थात सर्वमान्य सत्य हो, यानी एक मात्रक की आवश्यकता होती है। मात्रक एक मानी गई इकाई होती है। मात्रक क्या है? एक मानी गई इकाई होती है जो कि सर्वमान सत्य होता है, यानी इसमें जो है गलती की कोई संभावना नहीं होती है और सभी लोग इसको मानते हैं। यानी मात्रक एक मानी गई लेकिन सर्वमान सत्य हो, ये नहीं कि आप अपना मन से कोई मात्रक क्रिएट कर दें और उसको जो है कहें कि ये जो है मात्रक है, तो ऐसा नहीं होता है। चलिए, तो एक मात्रक की आवश्यकता होती है, दूसरा संख्यात्मक मान की यानी न्यूमेरिकल वैल्यू की आवश्यकता होती है, ठीक है। और यह बताता है अज्ञात राशि की माप में मा, मानक मात्रक कितनी बार शामिल होती है। जैसे देखिए, मान लिया जाए कि आप केवल केजी लिखते हैं तो केजी से ये इंडिकेट नहीं होता है कि कितनी बार है। अगर दो कहते हैं इसका मतलब है कि एक एक केजी दो बार है, ठीक है। तो ये पीछे वाला जो है ये आपका मात्रक है, ठीक है, और आगे वाला जो है आपका संख्यात्मक मान है यानी कि न्यूमेरिकल वैल्यू है। तो आइए, इस प्रकार से भौतिक राशि को व्यक्त करने के लिए दो चीजों की आवश्यकता होती है। एक होता है आपका संख्यात्मक मान का और दूसरा होता है आपका मात्रक का। अगर दो में से कोई एक गायब कर देंगे तो ये जो है अलग अर्थ देने लगेगा, है ना, यानी कि भौतिक राशि को इंडिकेट नहीं करेगा। अभी कहता है कि इस प्रकार भौतिक राशि की माप को निम्नलिखित से व्यक्त कर सकते हैं। अगर हम देखिए मात्रक को हम यू से इंडिकेट कर देते हैं और माप की जो संख्याक है यानी कि संख्यात्मक वैल्यू को अगर एन से कह दें तो भौतिक राशि बराबर हम कह सकते हैं एन यू होता है, यानी एन से न्यूमेरिकल हो गया, यू से यूनिट हो गया, यानी न्यूमेरिकल वैल्यू और यूनिट के साथ एक भौतिक राशि पूर्णतः होती है। अगर दो में से कोई एक गायब करेंगे तो भौतिक राशि पूर्णतः सत्य नहीं होगी, अर्थात भौतिक राशि को इंडिकेट नहीं कर पाएगा। अब देखेंगे मात्रक कि मात्रक ऊपर में देखें कि मात्रक की आवश्यकता होती है, तो आप जानते हैं कि मात्रक क्या है। तो कहता है किसी भी राशि को मापने के लिए उस राशि के समान प्रकृति, यानी जिस प्रकार के भौतिक राशि है उसी प्रकार के नेचर का एक मात्रक मान लिया गया है, एक इकाई मान लिया गया है, और उसी को हम क्या कहते हैं, मात्रक कहते हैं। यानी कि वो फिक्स है कि किस चीज के मात्रक क्या होनी चाहिए। आइए अब मात्रक के प्रकार निम्नांकित हैं। तो देखिए मात्रक दो प्रकार के यहाँ पर है। देखिए मूल मात्रक, जिसको हम इसके पहले देखिए जो मूल राशि पढ़ रहे थे वो इसी राशि की जगह पर मात्रक आ गया है। तो मूल मात्रक क्या है? तो ऐसा मात्रक जो अन्य राशियों के मात्रकों पर निर्भर नहीं करता है उसे हम मूल मात्रक कहते हैं। जो मूल राशि होती है ना उसके जो मात्रक होते हैं वो मूल मात्रक कहलाएगा, मूल राशि का।
तो लंबाई, द्रव्यमान, समय एक साथ हैं, जो कि आगे और चर्चा हम करते हैं, ठीक है। फिर कहता है व्युत्पन्न मात्रक, यानी कि व्युत्पन्न राशि का जो मात्रक होगा हम उसे व्युत्पन्न मात्रक कहेंगे, या वैसा मात्रक जो मूल मात्रकों पर निर्भर करता है, यानी कि ये स्वतंत्र नहीं होता है। ये डिपेंड किस पे करेगा? मूल मात्रक पर। जो मूल मात्रकों से उत्पन्न हुए हैं उससे व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं, जैसे क्षेत्रफल, आयतन, बल, ईटीसी, ठीक है। अब है कि मात्रक के भी अलग-अलग सिस्टम है, अलग-अलग पद्धति है, मापने के अलग-अलग ढंग है, तरीके हैं। अब उनके बारे में जानते हैं कि मात्रक जो होता है उसमें भी अलग-अलग सिस्टम में अलग-अलग तरीके हैं। अब उसको देखते हैं एक-एक करके आखिर क्या है। तो देखिए पहले जो है यहाँ पर देख रहे हैं कि पहला लिखा है फुट पाउंड सेकेंड पद्धति। फुट पाउंड सेकेंड, देखिए तो फुट पाउंड सेकेंड शॉर्ट में अगर कहेंगे तो एफ पी एस कहेंगे, ठीक है। और पद्धति सिस्टम को ही हिंदी में पद्धति कहते हैं। तो देखिए एफ से हो गया फुट, पी से हो गया पाउंड, एस से हो गया सेकेंड। तो देखिए ई पहला वाला जो रहता है ये लंबाई को इंडिकेट करेगा, पी जो पाउंड हुआ ये आपका द्रव्यमान को इंडिकेट करेगा, और सेकेंड जो है समय को इंडिकेट करेगा। यानी फुट पाउंड सेकेंड क्या है कि फुट पाउंड सेकेंड ऐसा सिस्टम है जिसमें लंबाई का मात्रक फुट है, द्रव्यमान का मात्रक पाउंड है और समय का मात्रक सेकेंड है, और, और इसी के कारण से इसका नाम पड़ गया फुट पाउंड सेकेंड सिस्टम। और इसे ब्रिटिश सिस्टम भी कहते हैं, ब्रिटिश पद्धति भी कहते हैं। तो इस पद्धति में कौन-कौन है ये लिखा गया है। चलिए अब दूसरा सिस्टम जो है आपका है सेंटीमीटर ग्राम सेकंड पद्धति। तो सेंटीमीटर, तो देखिए शुरू वाला हम बता चुके हैं कि यह लंबाई को इंडिकेट करेगा, दूसरा जो है द्रव्यमान को इंडिकेट करेगा, और तीसरा जो है समय को इंडिकेट करेगा। तो जिस सिस्टम में जाएंगे शुरुआत वाला जो रहेगा आपका वो लंबाई को इंडिकेट करेगा, दूसरा वाला जो है आपका द्रव्यमान को इंडिकेट करेगा, तीसरा समय को। तो हम कह सकते हैं वैसा सिस्टम जिसमें लंबाई का मात्रक सेंटीमीटर, द्रव्यमान का मात्रक ग्राम और समय का मात्रक सेकंड होता है, हम उसे सेंटीमीटर, सेंटीमीटर ग्राम सेकंड या संक्षिप्त में कहेंगे तो सी जी एस सिस्टम कहेंगे। अब देख लीजिए इसे अन्य नामों से भी जाना जाता है, इसे गौसीय पद्धति या मीट्रिक पद्धति या दशमलव पद्धति भी कहते हैं। इस पद्धति के मूल मात्रक हैं लंबाई के मात्रक सेंटीमीटर, जो कि पहले ही बता दिए, द्रव्यमान का मात्रक क्या है तो ग्राम है, समय का मात्रक क्या है तो सेकेंड है। अब आइए तीसरा सिस्टम को जानते हैं।
ये है मीटर किलोग्राम सेकेंड पद्धति। तो देखिए मीटर जो है आपका लंबाई का मात्रक होएगा, किलोग्राम द्रव्यमान का मात्रक है, समय का मात्रक यहाँ सेकेंड है। तो मीटर किलोग्राम सेकेंड पद्धति में क्या है, एक ऐसा सिस्टम है, एक पद्धति है, मापन की एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें लंबाई को मीटर में, द्रव्यमान को किलोग्राम में और समय को सेकंड में मापते हैं। तो देखिए अगर इसे संक्षिप्त में कहें तो इसे एम ले लीजिए, इसे के ले लीजिए, इसे एस ले लीजिए, तो इसको कहेंगे एम के एस सिस्टम, है ना, मीटर किलोग्राम सेकंड पद्धति। तो अब देखेंगे इसमें देखिए सी जी एस था तो यहाँ सेंटीमीटर था, उसी का बड़ा मात्रक यहाँ पर मीटर है। यहाँ ग्राम था तो ग्राम से ही बड़ा मात्रक किलोग्राम है, ठीक है, और समय का मात्रक तीनों में सेम है, ठीक है। अब देखिए तो सीजीएस पद्धति के मात्रक बहुत छोटे तथा असुविधा होने के कारण 1935 ईस्वी में इस मीट्रिक पद्धति को प्रस्तावित किया गया। इस पद्धति के मूल मात्रक क्या है? तो लंबाई के मात्रक शून्य मीटर है, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम है, समय का मात्रक सेकेंड है, इसलिए इसका नाम एम के एस पद्धति। इससे बड़ा माप मात्रक है। अगर छोटा लेंगे और ये बड़ा है, अगर बड़ी बड़ी दूरी को मापते हैं तो मीटर किलोग्राम सेकेंड में मापना आसान हो जाता है। तो एम के एस सिस्टम को इसीलिए बनाया गया। तो आगे देखेंगे, अब है कि एस आई सिस्टम। तो एस आई सिस्टम में क्या है, तो कहता है कि एस आई पद्धति सिस्टम इंटरनेशनल डी यूनिट्स, या इसी को शॉर्ट में कहते हैं एस आई यूनिट, यह अंतरराष्ट्रीय इंटरनेशनल सिस्टम है। और इस पद्धति में सात मूल मात्रक तथा दो संपूरक मात्रक हैं। तो यहाँ देखिए जो पहले बोल रहे थे कि जो मूल मात्रक में सात होते हैं वही सात यहाँ भी आ गया है, सात मूल मात्रक और दो संपूरक मात्रक है। तो यहाँ से देखिए ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनते हैं कि मूल मात्रक कितने होते हैं, तो सात होते हैं, और संपूरक मात्रक कितने हैं, तो दो होते हैं, ठीक है। तो एस आई यूनिट का पूरा नाम यहाँ देख चुके हैं कि सिस्टम इंटरनेशनल डी यूनिट्स या एस आई यूनिट होता है। अब आते हैं मूल मात्रक में कौन कौन है। अब देखिए एस आई के सात आधारी मात्रक और दो संपूरक मात्रक। तो देखिए भौतिक राशि यहाँ पर देखिए ये सात कौन कौन है, तो एक लंबाई है, द्रव्यमान है, आपका समय है, विद्युत धारा, ताप, ज्योति तीव्रता, पदार्थ की मात्रा, परिमाण। अब देखिए तो लंबाई के मात्रक जो है ये मीटर होता है, जिसे स्मॉल एम से इंडिकेट करते हैं। अब देखिए द्रव्यमान का मात्रक केजी होता है, जो देख रहे हैं यहाँ केजी लिखा है। समय का मात्रक सेकेंड होता है, जिसे एस से इंडिकेट करेंगे। विद्युत धारा को एम्पियर इसका एसआई मात्रक है, जिसे कैपिटल ए से इंडिकेट करेंगे। अब देखेंगे टेम्परेचर केल्विन, तो इसे के से इंडिकेट करते हैं। कैंडेला को सीडी से इंडिकेट करते हैं। अब देखिए पदार्थ की परिमाण को मोल से मापते हैं, यानी इसका माप जो संकेत है एमओएल लिखेंगे। तो यहाँ पर देखिए कि सात जो है आधारी मात्रक या इसी को फंडामेंटल यूनिट कहेंगे। तब मूल मात्रक सात यही है, लंबाई, द्रव्यमान, समय, विद्युत धारा, ताप, ज्योति तीव्रता, पदार्थ का परिमाण। इतना आप लोगों को संकेत याद होनी चाहिए, जो कि आगे सब दिन काम देता रहेगा। अगर नहीं आप लोग लापरवाही बरतते हैं तो हमेशा आपको दिक्कत होती रहेगी। पढ़ाई में जी अगर चुराएँगे तो बाद में कठिनाई तो होगी, ठीक है। इसलिए एक एक बात को ध्यान से सुनिए और समझने का प्रयास करें, बार बार वीडियो को देखें जिससे ध्यान में रहेगा। तो आइए पुनः एक बार सुन लीजिए। लंबाई का मात्रक मीटर होता है, द्रव्यमान का मात्रक केजी होता है, समय का मात्रक सेकंड होता है, विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है, ताप का मात्रक केल्विन होता है, ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडेला होता है, पदार्थ की मात्रा मोल, ठीक है। अब आया एस आई यूनिट के जो है संपूरक मात्रक। संपूरक मात्रक दो हैं, एक समतल कोण, एक ठोस कोण, एक प्लेन एंगल, एक सॉलिड एंगल। तो इसका जो मात्रक है ए रेडियन होता है और ठोस कोण के स्टेरेडियन होता है। समतल कोण के आपका मात्रक रेडियन होता है, देखिए संकेत दिया है। फिर देखिए ठोस कोण के स्टेरेडियन होता है, ये एस आर लिखा हुआ है, आप लोग को देखने में दिक्कत होता होगा तो ध्यान दीजिए एस आर है, ठीक है, स्टेरेडियन। तो यहाँ पर देखिए कि संपूरक मात्रक दो होते हैं और आधारी मात्रक सात होते हैं। चलिए अब रही बात कि मात्रक के लिखने का भी कुछ नियम है। अगर नियम में आप गलती करते हैं तो आप जल्दीबाजी में लिख तो लेंगे लेकिन गलती कर बैठेंगे, इसलिए नियम को जानना अति आवश्यक होता है कि सावधानी नहीं बरतेंगे तो लगेगा कि हम सही लिख रहे हैं लेकिन वो गलत माना जाता है। इसलिए लिखने की शुद्धता को देखते हुए हम लोग लिखने का प्रयास करेंगे और जानते हैं कि उसमें अशुद्धि से कैसे बचें। तो देखिए मात्रक जब भी लिखते हैं तो इसका पहला नियम क्या कहता है, किसी भी राशि के मात्रक के लिए उन्हीं के संकेतों का प्रयोग किया जाता है जो मान्य है, यानी अपना मन से कुछ नहीं करना है, है ना। जो यूनिवर्सल ट्रूथ है वही, जो यानी कि माना गया है उसी को करें, अपना मन से आप कुछ नहीं कर सकते हैं। जैसे मीटर के लिए आप यहाँ देख रहे हैं कि स्मॉल एम लिखा हुआ है, अगर आपका मन हो जाएगा कि जैसे मन वैसे बड़ा एम लिख दें तो मीटर हो जाएगा, तो नहीं, गलत हो जाएगा। जब स्मॉल एम लिया गया है तो स्मॉल ही करना है। किलोग्राम के लिए देखिए यहाँ पर केजी लिखा है स्मॉल के और स्मॉल जी, इसीलिए आपको स्मॉल में ही लेनी है, ठीक है। ये स्मॉल के है तो स्मॉल में, ये नहीं कि बड़ा में ले लीजिए और ये जो है छोट, एक कैपिटल लीजिए एक स्मॉल लीजिए तो दिक्कत हो जाएगी। तो आइए, इसीलिए जो माना गया वही लेना है। फिर कहता है कि मात्रक को बहुवचन में बनाने के लिए संकेत के अंत में यस या ईएस नहीं जोड़ा जाता है। देखिए आपको लगता होगा कि मान लिया जाए कि पांच केजी को दिखाना है तो लगा होगा अच्छा पांच केजी तो बहुवचन है ना, तो पांच केजी बहुवचन है तो बहुत से किलोग्राम्स बोल देंगे, तो नहीं, ऐसा नहीं होता है। ये केवल आगे जो मात्रक है इसी से इंडिकेट करता है कि कितना है, इससे बहुवचन बनाने की आवश्यकता नहीं होती है। यानी इंग्लिश के जैसा सिंगुलर से प्लुरल बनाने की आवश्यकता नहीं होती है। यानी यूनिट में, यूनिट यानी मात्रक में यस या ई एस लगा करके हम बहुवचन नहीं बनाते हैं। चलिए ये बात का ध्यान रखेंगे। जैसे लिखा हुआ है यहाँ पर पांच किलोग्राम को पांच केजी ही लिखा जाएगा, ना कि पांच केजी एस, ऐसे नहीं लिख सकते हैं। ये ना कहे ओ पांच है तो इसको बहुवचन बना देते हैं, है ना। चलिए आगे क्या कहता है कि मात्रक के संकेत के अंत में फुल स्टॉप नहीं दिया जाता है। फुल स्टॉप जिसको हिंदी में पूर्ण विराम कहते हैं। जैसे अगर मान लीजिए केजी लिखें, केजी लिख लिए ऐसे करके, अब सोचेंगे यहाँ फुल स्टॉप दे देंगे, तो ऐसा नहीं होता है, फुल स्टॉप गलत हो जाएगा। अब देखेंगे कहता है किसी भी मात्रक को लिखने के लिए पूरा नाम तथा संकेतों को मिलाकर नहीं लिखा जाता है। यानी मात्रक को जब भी लिखेंगे संकेत लिखना, संकेत ही लिखें, ये नहीं कि पूरा नाम भी लिख दीजिए। जैसे देखिए मान लीजिए कि हम वेग के मात्रक को लिखते हैं तो देखिए वेग होता है मीटर प्रति सेकेंड, तो मीटर को देखिए ये पूरा नाम लिख दिया और प्रति सेकेंड को संकेत में दिया, यानी दोनों मिला के नहीं लिखा जाता है, ठीक है। यानी कि दोनों को सिंबल में ही लिखना है, यानी मीटर प्रति सेकेंड लिखा जाएगा। देखिए इसे लिखा हुआ है। आइए नेक्स्ट आगे कहता है कि मात्रक के संकेत का प्रथम अक्षर अंग्रेजी के छोटे अक्षर से लिखा जाता है। यानी कि मात्रक यूनिट जब भी लिखेंगे तो अंग्रेजी के स्मॉल लेटर से लिखेंगे, है ना। केजी लिखें या द्रव्यमान का लिखें या समय का लिखें, है ना। तो ये जो है आपको स्मॉल लेटर से ही लिखेंगे, इसे कैपिटल में नहीं लिखेंगे। हाँ, लेकिन मात्रक के संकेत को अंग्रेजी के बड़े अक्षर में तभी लिखा जाता है जब मात्रक किसी वैज्ञानिक के नाम से संबंधित हो। अगर जैसे देखिए बल का मात्रक न्यूटन होता है तो न्यूटन वैज्ञानिक का नाम है, है ना।
तो देखिए, तो इसलिए बल का मात्रक जब इसका मात्रक जब लिखेंगे तो न्यूटन का संकेत कैपिटल एन लेंगे, ठीक है, इसे स्मॉल में नहीं देंगे। लेकिन हाँ, अगर वैज्ञानिक के नाम को फूल में लिखना रहेगा, जैसे न्यूटन पूरा नाम लिखिएगा ना तो स्मॉल एन से लिखिएगा, ठीक है। अब देखिए शक्ति का मात्रक वाट होता है तो इसे स्मॉल में नहीं लिखेंगे, कैपिटल में लिखेंगे। यानी कि वैज्ञानिक के नाम पर जो आपका मात्रक बना है उसको आपको कैपिटल में लिखनी है, अगर पूरा नाम लिखना तो फिर स्मॉल में लिखना होगा। चलिए ठीक है, नेक्स्ट आगे देखते हैं। चलिए, लगता है जो हम बोल रहे थे वही बात यहाँ है। देखिए क्या कहता है, यदि मात्रक वैज्ञानिक के नाम से संबंधित हो और इसे फूल में लिखना हो तो नाम के प्रथम अक्षर जो है स्मॉल लेटर से लिखा जाता है। जैसे बल का मात्रक न्यूटन को में यानी कि अंग्रेजी में पूरा लिखना हो तब न्यूटन लिखता है। देख रहे हैं कि यहाँ पर एन जो है आपका स्मॉल है, ठीक है, यानी कैपिटल यहाँ एन नहीं दीजिएगा। कब? जब वैज्ञानिक के पूरा नाम लिखना होगा तब। हाँ, सिर्फ संकेत लिखेंगे तब जो है कैपिटल में लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अभी देखिए कि लिखने के सही तरीके क्या होंगे। अब आया विमा, आखिर विमा क्या है ये जानेंगे। डायमेंशन कहता है अधिकांश भौतिक राशियों को मूल भौतिक राशि लंबाई, द्रव्यमान और समय के मात्रकों पर उचित घात यानी पावर लगा करके व्यक्त किया जा सकता है। अतः किसी भौतिक राशि का मात्रक प्राप्त करने के लिए मूल मात्रकों को जितने घात लगाए जाते हैं उसे उस भौतिक राशि की विमा कहते हैं। देख लीजिए ये है क्या, जैसे मान लिया जाए कि मीटर स्क्वायर देनी है ना, तो इसी के बारे में कह रहा है, ठीक है, कि इसमें जो है आपको बत, आगे और बताएँगे कि किसके लिए क्या लिखा जाता है। तो जान लीजिए कि लंबाई के लिए जो है कैपिटल एल विमा देते हैं, ठीक है, द्रव्यमान के लिए कैपिटल एम लिखते हैं और समय के लिए आपका टी लिखते हैं। टी से टाइम होता है ना, वही है, ठीक है। तो एल एम टी के रूप में हम विमा को व्यक्त करेंगे। विमा में जब भी लिखना होगा तो एल एम टी के फॉर्म में लिखते हैं। तो देखिए वही कहता है, इसे व्यक्त करने के लिए भौतिक राशि को बड़े ब्रैकेट के अंदर लिखा जाता है। किसी राशि की विमा को व्यक्त करने के लिए लंबाई को एल से, द्रव्यमान को एम से, समय को से व्यक्त किया जाता है। जैसे देख लीजिए, लंबाई का मात्रक तो होता है, सॉरी हाँ, लंबाई को अगर कहेंगे मीटर होता है तो मीटर जो है आपको एल से लंबाई के लिए होता है, ठीक है। अगर एल स्क्वायर करना रहेगा तो दो पावर दे देंगे। तो उसी प्रकार से अब एक एक करके हम लोग जानते हैं कि विमा आखिर बनाएँगे कैसे, है ना।
देखिए, अगर मान लिया जाए कि किसी आकृति का क्षेत्रफल जो है लंबाई गुने चौड़ाई है, तो देखिए लंबाई और चौड़ाई जो है इसका, इस क्षेत्रफल का ये आपका फॉर्मूला होता है लंबाई गुने चौड़ाई। तो लंबाई के लिए हम एल लेते हैं और चौड़ाई के लिए भी एल लेते हैं। तो इस प्रकार से एल को एल से गुना करेंगे तो एल स्क्वायर आपका ये विमा को इंडिकेट करेगा। आइए देखेंगे, यहाँ पर कह रहा है कि क्षेत्रफल के बीमा की लंबाई में ये जो है दो है, ठीक है। फिर आगे देखते हैं वेग। तो वेग बराबर होता है विस्थापन बटा समय। तो देखिए विस्थापन क्या है, तो एक प्रकार की लंबाई है, तो लंबाई के लिए एल लेते हैं, समय के लिए टी लेते हैं। तो इस प्रकार से देखिए एल तो ऊपर है ना, और टी के पावर कुछ नहीं तो नीचे एक है, और यही ऊपर जाता है तो माइनस एक हो जाता है, ठीक है। इसको आप जो है एल टी के पावर माइनस वन पढ़ सकते हैं या एल प्रति टी। नेक्स्ट आगे देखेंगे, अगर इसमें हम कहें कि बीमा की लंबाई क्या है, तो देखिए समय में बीमा की लंबाई यहाँ माइनस वन है, और अगर एल के कहेंगे लंबाई में कहेंगे तो यहाँ जितना पावर है वही बीमा की लंबाई कहलाएगा। अब देखेंगे संवेग, तो संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुने वेग, संवेग बराबर द्रव्यमान गुने वेग। तो देखिए तो द्रव्यमान के लिए आप यम लेंगे और वेग क्या होता है, अभी ऊपर में देखिए कि एल बाई टी होता है, एल बाई टी लिखा गया, तो यम तो ये हो ही गया और ई एल है और टी के पावर कुछ नहीं तो एक है, यही ऊपर गया तो टी के पावर माइनस वन हो गया। अगर इसमें हम बीमा की लंबाई पूछें तो द्रव्यमान का यहाँ पर कुछ नहीं तो पावर एक है, अतः इसमें लंबाई एक हुआ, और लंबाई में भी कुछ नहीं तो एक है, ये भी बीमा की लंबाई एक हो गया, संवेग में माइनस वन है, ठीक है, संवेग में माइनस वन, संवेग में यहाँ टाइम में हो गया माइनस वन, यहाँ संवेग लिख दिया है, ठीक है, टाइम हो गया। नेक्स्ट आगे देखेंगे, ये कहता है बीमा लिखने का नियम, आखिर बीमा कैसे हम लिखते हैं। तो ये कहता है किसी भौतिक राशि को बीमा लिखने के लिए उस भौतिक राशि का सूत्र लिखिए। पहले हम सूत्र लिखते हैं, फिर उसके सूत्र में प्रयोग की गई राशि के मूल्य राशियों के पदों में लिखते हैं। देख लीजिए यहाँ पर लिखा गया है। फिर कहता है मूल राशि के संकेत को लिखकर उचित घात लगाना है, ठीक है, पावर दे देना है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, अब देखिए इसी को बनाया गया है, जैसे वेग वाला अभी कुछ देर पहले हम बताए थे।
कि वेग वेग क्या है? तो विस्थापन बटा समय होता है। अब विस्थापन के बारे में भी हम लोग आगे चर्चा करेंगे, दूरी हर एक टर्म को परिभाषित करेंगे, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे आते जाएगा वैसे वैसे पढ़ते चलेंगे और हम लोग सीखते चलेंगे। तो देखिए विस्थापन क्या है, तो एक न्यूनतम लंबाई, दो बिंदुओं के बीच की जो न्यूनतम दूरी होती है ना, देखिए अगर ऐसे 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 घुमा के यहाँ से लाए तो ये कहलाता है दूरी। आगे चर्चा हम विशेष करेंगे। और यहाँ से ए से बी तक की है, ठीक है, तो न्यूनतम दूरी तो यही हो गया, ये हो गया विस्थापन, ठीक है, यानी न्यूनतम दूरी को ही हम विस्थापन कहते हैं। अब देखिए तो विस्थापन ये दूरी का, यानी कि दूरी ही एक प्रकार का है, न्यूनतम दूरी। तो दूरी की को हम लंबाई में इंडिकेट कर समझते हैं, लंबाई ही है। अब देखिए लंबाई के लिए हम एल लेते हैं, समय के लिए टी लेते हैं, तो टी के पावर एक है, यही ऊपर गया तो माइनस एक हो गया। तो वेग का जो बीमा हुआ एल टी के पावर माइनस वन। यहाँ पर आप चाहेंगे तो अगर एम दर्शाइएगा भी तो जीरो देना होगा, ठीक है, लेकिन इससे कोई मतलब यहाँ पे नहीं है। नेक्स्ट आगे देखेंगे बल, तो बल बराबर द्रव्यमान गुने त्वरण होता है। द्रव्यमान त्वरण क्या है, तो त्वरण कहता है वेग में परिवर्तन की दर को हम त्वरण कहते हैं, यानी समय के साथ वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। जो त्वरण के आगे चर्चा होगा, अभी फिलहाल आप देखेंगे बीमा कैसे बनाया जाता है या लिखा जाता है। तो देखिए द्रव्यमान गुणे त्वरण यहाँ लिखा, अभी वेग में परिवर्तन बटा समय लिखा, यही परिभाषा में तब्दील हो जाता है कि समय के साथ वेग में परिवर्तन की दर को हम त्वरण कहते हैं। तो देखिए अब यहाँ पर द्रव्यमान आया तो द्रव्यमान के लिए यम लिख दिए। अब यहाँ पर है कि वेग में परिवर्तन, वेग वेग माने दूरी बटा समय हो गया, विस्थापन बटा समय, है ना। तो देखिए एल बाई टी हो गया, तो ये टी नीचे अगर लाइएगा तो टी स्क्वायर नीचे हो जाएगा कि नहीं। अगर देखिए इसी को अगर यम गुना एल बाई टी करें और नीचे भी एगो टी है, तो इस प्रकार से आप देखेंगे तो यम एल और टी स्क्वायर नीचे है तो ऊपर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा। यही चीज यहाँ पर दिखाया गया है। फिर कार्य, तो देखिए तो यहाँ बल गुने दूरी कार्य होता है। तो यहाँ पर देखिए दूरी जो है, बल अभी देखे हैं ऊपर में एम एल टी के पावर माइनस वन, और दूरी को भी एल से इंडिकेट कर देंगे तो यहाँ एल स्क्वायर भी हो जाएगा, यानी एल एल दो को बढ़ जाएगा ना, इसीलिए दो पावर हो गया है और टी के बाकी तो वही रह गया। तो इस प्रकार से आप लोग बीमा बना सकते हैं। हम बहुत से बीमा बना बना करके दिखाएंगे नेक्स्ट क्लास में, है ना। चलिए फिर आगे देखते हैं क्या है नेक्स्ट। देखिए यहाँ पर है, कहता है इसको आप देखेंगे, एक ही बात ध्यान देना है कि एम एल टी के फॉर्म में लिखना होता है, ठीक है। बीमा जब भी लिखाएंगे तो एम एल टी के फॉर्म में लिखेंगे। लंबाई के लिए आपको एम लेना है, सॉरी द्रव्यमान के लिए आपको एम लेना है, लंबाई के लिए एल लेना है, समय के लिए टी लेना है। तो आयतन की अगर बात करते हैं वॉल्यूम, तो मान लीजिए कि किसी का आयतन जो है भुजा क्यूब होता है, भुजा को हम लंबाई में इंडिकेट करेंगे तो लंबाई के लिए तो एल लेंगे, है ना। तो आयतन यहाँ पर देखिए, यहाँ लिख दिया एल स्क्वायर, गलत लिखा है। आयतन का विमीय सूत्र जो होता है एल क्यूब होता है, ठीक है, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है। चलिए फिर बल का विमीय देख लीजिए तो एम एल टी के माइनस टू है, वहां पर भी देखिए ला करके दिखाया गया है, कार्य वाला भी दिखा दिया गया था। चलिए वही चीज रिपीट कर रहा है, आप लोग प्रैक्टिस जरूर करिएगा, ठीक है। तो आज जो है आप लोगों को इतना ही रहने देते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पुनः बार बार आप लोग रिपीट करके देखते रहिएगा, एक दो बार देखेंगे बिल्कुल समझ में आ जाएगा, सुनते रहेंगे, ठीक है। पुनः मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।